The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, मैं हूँ रंजीत झा और आप देख रहे हैं द Live Tv. हमास के सीक्रेट जाल में इजराइल फंस चुका है। इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू के होश ही उड़ गए। ये जो सीक्रेट जाल है, इस जाल में इजराइल को घुटने टेकने ही पड़ेंगे, ऐसी पूरी व्यवस्था की गई है। इस संबंध में एक रिपोर्ट है जिसमें रॉयटर्स से खास बातचीत हमास के टॉप लीडरशिप के करीबी सूत्रों ने की है। उन्होंने अपना नाम तो नहीं बताया, लेकिन हमास की पूरी तैयारी, पूरे प्लान और फिर उसके नतीजे जो संभावित हो सकते हैं, उन सबको लेकर भी सब कुछ बता दिया है। और यह ऐसा सीक्रेट जाल है जिसमें हमास के चालीस हजार लड़ाके उन्हें मुंहतोड़ जवाब तो देंगे ही देंगे, लेकिन सुरंगों की ऐसी जाल है और उसमें ऐसी व्यवस्था है कि इजरायली सैनिक जो जमीनी ऑपरेशन को अंजाम देने के लिए निकले हैं, उन सब की कब्र भी खुद जाएगी और इसके अलावा इजराइल को अपने कदम पीछे भी खींचने पड़ सकते हैं। जरा अपने स्क्रीन पर हेडलाइन देखिए, न्यूज 18 की रिपोर्ट है। Israel-Hamas War, चालीस हजार लड़ाके, सुरंगों का सीक्रेट जाल, गाजा में इजराइल को घेरने को हमास ने रचा चक्रव्यूह, क्या है खतरनाक प्लान? वो प्लान क्या है? अभी तो आप कई ऐसे वीडियो फुटेज देख रहे हैं कि इजरायली सैनिक ग्राउंड ऑपरेशन के नाम पर गाजा पट्टी के आउटस्कर्ट में लगातार घुसने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आउटस्कर्ट पर ही ढेर हो जा रहे हैं, क्योंकि अल-कसाम ब्रिगेड ने जिस तरीके से मोर्चा संभाल रखा है, इजरायलियों को खदेड़ खदेड़ कर मार रहे हैं, उनके हथियारों को ध्वस्त कर दे रहे हैं, कई जो हथियार से भरे वाहन हैं उनको कब्जे में ले रहे हैं। ऐसे कई विजुअल सामने आए हैं। यहां तक कि इजरायली सैनिकों को मारा है उसका भी वीडियो फुटेज जारी किया गया। कई ऐसे इजरायली सैनिक घायल हो गए, उसके भी फुटेज आए कि कैसे इजरायली हेलीकॉप्टर आकर इन लोगों को रेस्क्यू ऑपरेशन करके उठा के ले जा रहा है ताकि जान बचे। तो ग्राउंड ऑपरेशन करने का फैसला इजराइल के लिए आत्मघाती साबित हो गया है। दूसरी तरफ इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू एकदम से टेंशन में आ गए, क्योंकि हमास ने जिस तरीके से इन पर दबाव बना रखा है अपने सीक्रेट प्लानिंग से, सीक्रेट जाल से, उसके बाद तो खबर आई कि सात हजार फिलिस्तीनी कैदियों को भी इन लोगों ने रिहा किया है। और डील क्या थी? ढाई सौ जो बंधक हमास ने बना रखे हैं इजराइल के, वो तो फिर उन लोगों को छोड़ने के एवज में आपको फिलिस्तीनियों को छोड़ना होगा, और हमास ने इसमें सफलता पाई है।
जबकि इजरायली अभी भी संघर्ष कर ही रहे हैं कि वो अपने लोगों को सही सलामत वहाँ से छोड़वा लें। खैर, बात सीक्रेट जाल की हो रही है तो रिपोर्ट देखिए जरा अपने स्क्रीन पर क्या बताया जा रहा है। हमास ने गाजा शहर में घुसने की कोशिश में जुटी इजरायली जमीनी सेना को घेरने की पूरी तैयारी की है। चरमपंथी संगठन हमास की टॉप लीडरशिप से जुड़े दो करीबी सूत्रों ने रॉयटर्स को बताया कि हमास ने गाजा पट्टी में लंबे समय तक चलने वाले युद्ध की तैयारी की है। हमास का मानना है कि वह अपने कट्टर दुश्मन इजराइल को युद्ध विराम के लिए मजबूर करने के लिए उसकी बढ़त को लंबे समय तक रोक सकता है। नाजुक हालात को देखते हुए अपना नाम बताने से इनकार करने वाले इन दो लोगों के मुताबिक गाजा पर शासन करने वाले हमास ने हथियारों, मिसाइलों, भोजनों और दवाओं का भंडार जमा कर लिया है। यानी कि ऐसी व्यवस्था है कि सुरंग में ये लोग महीनों ज़िंदा रह सकते हैं और पूरी मुस्तैदी के साथ रह सकते हैं। और ऐसे में इजरायली अगर चाहेंगे कि ग्राउंड ऑपरेशन करके हमास का खात्मा कर दें तो उनके बूते का अब रह भी नहीं जाएगा। और इसके लिए इजरायलियों के पास विकल्प यही है कि वो युद्ध विराम करें और फिलिस्तीन की शर्तों को माने, हमास की बातों को माने। नहीं तो इजरायली सैनिक ज़्यादा हताहत होंगे। पहले से ही यह कहा जा रहा था कि अगर ग्राउंड ऑपरेशन का कदम उठाया गया तो फिर इजरायली सैनिकों की कैजुअलिटी खूब बढ़ जाएगी। और देखिए, हो भी यही रहा है, क्योंकि इन लोगों ने जो जाल बिछा रखा है, इस जाल में बस इन लोगों के फंसने का इंतज़ार होता है और फिर तबाही मच जाती है। ये तो आपने देखा ही है। यहाँ जो पूरी प्लानिंग है, युद्ध विराम के बाद यहाँ जो फिलिस्तीनी कैदी हैं उन्हें रिहा कराना, इसके अलावा भी कुछ प्लान्स हैं वो हम आपको बताते हैं कि क्या-क्या हमास के लड़ाके चाहते हैं इजराइल से। इजराइल को वो सब मानना पड़ेगा। लेकिन उससे पहले एक हिस्सा और जरा समझिए कि हमास के जो टॉप लीडरशिप के सूत्र हैं, जो करीबी सूत्र हैं, वो क्या जानकारी दे रहे हैं। हमास के टॉप अधिकारियों और व्हाइट हाउस की सोच से परिचित एक शख्स के मुताबिक हमास ने कतर की मध्यस्थता वाली बंधकों की रिहाई की बातचीत में अमेरिका और इजराइल को यह साफ कर दिया है कि वह बंधकों के बदले में फिलिस्तीनी कैदियों को रिहा करने के लिए मजबूर करना चाहता है। हमास का बड़ा लक्ष्य गाजा पर इजराइल की सत्रह साल की नाकाबंदी को खत्म कराना है। साथ ही वह इजरायली बस्तियों के विस्तार को भी रोकना चाहता है। हमास यरूशलेम में फिलिस्तीनियों की सबसे पवित्र मुस्लिम अल अक्सा मस्जिद पर इजरायली सुरक्षा बलों की भारी मौजूदगी को भी खत्म करना चाहता है।
तो देखिए, जिस प्लान के तहत ये लोग आगे बढ़ रहे हैं, उसमें अल-अक्सा मस्जिद पर जो यहूदी या सुरक्षा बल जो इजरायली हैं, वो सब जमावड़ा लगाए बैठे हैं, उन्हें भगाना ही भगाना है। और सबसे बड़ी बात है, ईस्ट यरूशलेम पर पूरी तरीके से फिलिस्तीनियों का हक हो, यह भी इनकी मांग है। वेस्ट बैंक पर भी इन लोगों का अपना दबदबा कायम रहे, फिलिस्तीन का ही वेस्ट बैंक रहा है जिसमें यहूदी घुस गए, तो वहां भी ये लोग अपना एक्शन दिखाना चाहते हैं। हमास के लड़ाके इसी हिसाब से प्लानिंग कर रहे हैं। दूसरी तरफ गाजा पट्टी में जैसे जैसे यहूदी लोगों को बसाने का सिलसिला शुरू हुआ है, उनके खिलाफ भी इन लोगों ने मुहिम छेड़ रखी है। कुल मिलाकर फ्री फिलिस्तीन की जो बात लगातार हो रही है, उसी को लेकर इन लोगों की पूरी तैयारी है कि युद्ध लंबा लड़ेंगे, चाहे इसके लिए हमें गुरिल्ला तकनीक से ही जंग क्यों ना लड़ना पड़े। चलते चलते यह भी समझ लीजिए कि संयुक्त राष्ट्र में इस पर मंथन भी शुरू हो चुका है। हमास के लड़ाके जैसे जाल बिछा रखे हैं, उस जाल में इजरायली फंसते जा रहे हैं। तो इस युद्ध को खत्म कर देना इतना भी आसान नहीं है कि हमास घुटने टेक देगा। इजरायलियों के दांत तो लगातार वो खट्टे कर रहा है, ऐसे में नुकसान इजरायलियों को भी ज्यादा हो रहा है, क्योंकि आम नागरिक तो खूब मारे गए हैं, इजराइल के भी मारे गए, फिलिस्तीन के बहुत ज्यादा मारे गए, जिसमें मासूम बच्चे, महिलाएं सब हैं, बुजुर्ग हैं। तो इन सब की चिंता है। मानवीय आधार पर ही सही इस युद्ध का रुकना भी बेहद जरूरी है। तो देखिए, न्यूज एटीन ने लिखा है, गौरतलब है कि गुरुवार को संयुक्त राष्ट्र विशेषज्ञों ने गाजा में मानवीय आधार पर युद्ध विराम की अपील करते हुए कहा कि वहां फलस्तीनियों पर नरसंहार का गंभीर खतरा है। कई विशेषज्ञ बढ़ते संकट को देख रहे हैं, जिसका किसी भी पक्ष के लिए कोई साफ अंत नहीं दिख रहा है। जॉर्डन के पूर्व विदेश मंत्री और उप प्रधानमंत्री अब वाशिंगटन में Carnegie Endowment for International Peace के लिए काम करते हैं। उन्होंने कहा कि हमास को खत्म करने का मिशन आसानी से हासिल नहीं किया जा सकता है। इस संघर्ष का कोई सैनिक समाधान नहीं है। हम कुछ अंधेरे समय में हैं। यह युद्ध छोटा नहीं होने वाला है। यानी कि इस जंग को अभी आप और बढ़ते देख सकते हैं अगर इजराइल ने, नेतन्याहू ने अपने कदम पीछे नहीं खींचे, और उनके पास विकल्प भी नहीं बचेगा। जिस कदर इजरायली सैनिक ढेर हो रहे हैं, वह इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू को भी सोचने पर मजबूर करेगा। वहां की जनता उनसे अब जवाब मांगने लगी है। सड़कों पर लोग निकलकर बगावत करने लगे हैं कि कैसे हमारे नागरिक हमास के बंधक बने हुए हैं, कैसे इजरायली सैनिक बेवजह जान गंवा रहे हैं, आखिर कब तक यह जंग चलेगी, क्यों नहीं छोड़ देते फिलिस्तीन को, फ्री फिलिस्तीन की मांग क्यों नहीं पूरी कर सकते, यह जिद कैसी है, क्या फायदा होगा आपको। अब देखिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर के दबाव के बाद नेतन्याहू क्या करते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The Live TV, सच सबसे आगे।